हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक तु तकार रोटोस को न्यू स्कॉर्पियों के अंदर आपको पैनारॉमिक सनुरूफ मिलेगी लेकि यह थोड़ी चोटी है और कहीं ना कहीं महिंद्रा का यह काफी स्मार्ट डिसीजन है क्योंकि किसी को ज्यादा लगजीरी कार चाहिए तो वह ले सकता है उसके अंदर आपको पूल पैनारॉमिक सनुरूफ देखने में मिलती है और जिन लोगों बहुत ही बढ़िया ओफ्रोडिंग कार चाहिए वो स्कॉर्पियों ले सकते हैं लेकिन इस गाड़ी के लाउंच पहले किया रहा था था दोवार 20 के अंदर दोवार 20 में लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज क्लियर करते हूं कि महिंद्रा स्कॉर्पियो को ग्लोगल एंसी एपी में 5 मैंसे 0 स्टार मिलेते लेकिन महिंद्रा अपनी नैस जनेरेशन स्कॉर्पियों को फुल लोड़ी सेफटी फीचरे साथ लॉंच करने वाला है जो बिल्कुल एक्सुवी सेवन डावलो के जैसी होने वाली है बिल्कुल ही फुली हाइटेक तरीके से इसे फीचर मिलने वाले हैं आपको और अगर वीडियो पसंद रहे है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि जब भी भी मैं वीडियो डालूँ तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुशती रहे हैं पांच ऐसी बातें जो न्यू महिंदरा स्कॉर्प्यो को अलग बनाती है पुरानी स्कॉर्प्यो से लेकिन महिंदरा ने अपनी एक स्टैटिजी बना लिए कि हम अपनी गाड़ी को फुली हाइटएट फीचर से लाउँच करेंगे क्योंकि हमारी गाड़ी किसी भी गाड़ी से perform कर सके हर किसी segment में चाहे वो क्या की सेल्टोस हो MG Hector और Tata की सफारी हो क्योंकि महिनरा अपनी गाड़ी में 4x4 जरूर ओफर करेगा वो SUV ही किया जिसके अंदर एक 4x4 का option ही ना मिले अब पहले point की बात कर लें तो वो है इसका engine new Scorpio के अंदर आपको दोनों ही engine option देखने को मिलेंगे petrol और diesel पेट्रोल इंजन आपको 2.0 लीटर का M-Stallion TGDI engine देखने को मिलेगा जो लगव 170 भी पार प्रोडूस करेगा और दूसरा है 2.2 लीटर का M-Hawk 4 cylinder B-6 diesel engine जो लगव 150 BHP की पावर प्रोडूस कर गए देगा यह दोनों ही engine आपको 6-speed automatic और 6-speed manual transmission के साथ देखने को मिलेंगे और इन दोनों ही engine में आपको 4x4 का option भी देखने को मिलेगा जो बहुत ज़्यादा बहता है इस segment के अंदर क्योंकि टाटा सफारी M-G Hector Plus और नेश जनलेसर हुंड़ाई की अलगजार में आपको 4x4 का option नहीं मिलता कही न कहीं महिंद्रा के लिए एक प्लस है कि इन तीनों गाड़ियों में आपको 4x4 का option नहीं मिल पाता लेकिन महिंद्रा अपनी गाड़ियों में 4x4 का option जरूर देगा और न्यू महिंद्रा Scorpio के अंदर आपको एक संरूप भी देखने को मिल सकता है जो बहुत ही ज़्यादा हाइटेक है क्योंकि कहीना कही Scorpio अब एक brand बन चुका है और इतने ज़्यादा हाइटेक फीचर साथ launch होने के बाद कई सारी गाड़ियों की sales पर बहुत बड़ा effect पढ़ने वाला है जब महिन्द्रा Scorpio को 2002 के बाद launch किया गया था उसके बाद से महिन्द्रा Scorpio में आपको किसी भी तरीके से कोई इतने हाइटेक फीचर के साथ बदलाव नहीं किये गए थे अब दूसरे points की बात कर लें वो है safety इस गाड़े में आपको ABS, EBD, electronic stability control, traction control, heel decision control, heel hold control, ISF child seat जैसे safety features मिल जाएंगे हर किसी वेरिंड में यह गाड़ी ज्यादा reliable बन सके इसलिए इस गाड़ी की इतनी या टैस्टिक की जाने हैं और नू महिन्द्रा Scorpio rework later frame चेसी पर बनाए जाएगी जिसकी वएसे निव महिन्द्रा Scorpio काफ याद लंबी और चोड़ी होगी अगर थर्ड पॉइंट की बात करें तो वो है इसका इंटिरियर इसके इंटिरियर में आपको काफ ज्यादा बदलाव किये गए हैं इसके अंदर दस इंका instrument cluster system इसके अंदर vertically horizontal rear AC wind push start stop button और इसके अंदर multifunctional steering wheel 3rd row front facing seat premium upholstery android auto apple carplay और इसके अंदर आपको connected card technology wireless charging automatic climate control और power adjuster driver seat and co driver seats और इसके अंदर आपको panoramic sunroof भी देखने को मिल सकती है न्यू महिंद्रा स्कॉर पी अपने segment में बहुत ज्यादा बढ़िया होने वाली है अगर fourth points की बात करें तो वह है उसका exterior इसके exterior में काफी बड़ा होने वाला है क्योंकि इसके exterior में काफी बदलाव किये गए हैं अगर हम कुछ spice source को देखें तो इसके अंदर आपको long bumper long bonnet औ and air detail lamps और four disc break के साथ दिया गया है सब कुछ और new mahindra scorpio को city में highway पर और high speed पर testing करते देखा गया है और extreme weather में भी testing करते वह देखा गया है क्योंकि यह गाड़ ज्यादा reliable बन सके इसलिए इसकी इतनी ज़्या testing की जा रही है और इसके last points की बात करें कि इसका expected price क्या होने वाला है इसका expected price 12 lakh से start होकर 90 lakh उपीश तक हो सकता है अगर वीडियो अच्छी लगे तो केनल को subscribe कर दो, like कर दो और बस आज के लिए सिफ इतना ही